हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बाक तो माई यूट्यूब चैनल आर्ट मैजिक तो आज हम एक नई ड्रॉइंग बनाने जा रहे हैं पठ चित्रा पेंटिंग जिसमें हम विश्णु जी लक्षमी जी और गरुदेव को कवर करेंगे है। तो आब हम ने यहां पर अपनी ड्रॉइंग को पहले से कपर के रेडि आ तो आब हम सबसे पहले लाइट बलु कवर बनालेंगे विश्णु जी की स्केन को कला करने के लिए तो हम ने ड़्लु कला के अंदर जस्ट वाइट to get light blue color और उनके सारे skin parts को हम cover कर लेंगे now अब हम लोग लक्षमी की skin को yellow color करने वाले हैं and गरुरदेव के भी skin को हम yellow ही color करने वाले हैं and विश्नु जी की जो धोती है उसको भी हम yellow color करके ready कर लेंगे अब हम लक्ष्मी जी के जो कप्ड़े हैं उनको तिंक कलर करके रेडी कर लिए और गड़ूदेव की जो ध्होती हैं उसके उपर वाले पास को हम रेडा लिए नाव अब हम स्टार्ट कर रहे हैं यलो कलर की जूलरीज बनाना तो हमने यलो के अंदर थोड़ा सा रेड कलर मिलाया है तो गेट दिस डार्क यलो कलर इससे हम सारी के सारी जूलरीज, बॉर्डर्स सब को कम्प्रेट कर लें अब हम बादल को कलर लेंगे डाग ब्लू कलर से एंड जो गरुदेव की जो पंक हैं उनको हम परपल कलर कर लेंगे एंड जो विष्णु जी के पीछे जो सूरज है उसको लाइट यलो कल लेंगे यलो कलर के अंदर बस थोड़ा सा वाइट मिलाई है आपको वह कला मिल जाएगा बैक्राउंड के लिए हम औरेंज कलर कर यूज करने वाले हैं और आप अब देख सकते हैं कि हमने कुछ इतना कंप्लीट कर लिया है वीडियो को एंड तक देखते जाएए और सीखते जाएए तो हम यहाँ पर चोखट बनाने जा रहे हैं जिसको हम एक बेस कलर ब्लाक की देंगे दोनों चोखटों को कंप्लीट करने के लिए अब हम रेड गला का यूज करेंगे जितने भी पर्ल मोती जो हमें ड्रॉइंग में दिख रहे हैं उन सबको हाईलाइट करने के लिए रेड मोती से हम उन्हें दिखाएंगे और सभी के लिप्स को भी हम उसी कलर से कर देंगे नाव अब हम ने ब्लाक कलर ले लिया है एंड उससे अब हम सभी को हाईलाइट एंड बाउंडरीज करना शुरू करेंगे आपको बहुत ही जादा एक थिन ब्रश लेना है मैंने यहाँ पे जीरो नंबर का ब्रश यूज किया है सारी बाउंडरीज को कमप्लीट करने के लिए आपको बहुत ज़यादा पेशन्च से आराम से करना है कोई जल्दवाजी नहीं है कोई आपकी ट्रेन भागी नहीं जा रही है आपको जली-जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं है आराम से करड़े तब ही आपकी ड्रaving मैंने ड्रॉइंग को अब कुछ इतना कंप्लीट कर लिया आप देख सकते हैं सारी की सारी ब्लाक बाउंडरी इस कंप्लीट हो चुकी है अब हम चौकट जो हमने ब्लाक लखी करी थी उसके उपर हम यलो कलर से डिजाइन बनाना शुरू करेंगे यहाँ पर हमने बेल बूटे का डिजाइन लिया है आप यहाँ पर कोई भी डिजाइन ले सकते हैं इस एरिया को फिल करने के लिए अब हम इस ड्रॉइंग को एक बॉडर देने वाले हैं तो अब हमने ब्लाक पेंट ले लिया है और अब हम थिन लाइन्स बना रहे हैं उस जो हमने ड्रॉइंग जितनी कप्रिट कर लिया है उसके आज़ू आज़ू अब यहाँ पर हम कुछ छोटे छोटे डिजाइन्स बन अधिक उससे लाइन दीजिए ताकि वह पूरा का पूरा बॉर्डर कम्प्लीट नजार है अब हम आपको लास्ट फाइनल बॉर्डर दिखाएंगे जो स्पेस बची थी उनमें हमने क्या किया है सबसे पहले हमने एक बेस ग्रीन लाइट ग्रीन कलर की बेस लेयर बना दी है उसके उपर हमने यलो कलर से वेव पैटन को ड्रॉ किया है फिर उसके बाद हमने रेड पेंट से वहाँ पे कुछ लीव्स का डिजाइन बनाया है जिसके उपर हमने एक औरेंज की लेयर दी है एंड उस सब को हमने यलो से बढ़ दे तो ये है मारा ट्रॉइंग का फाइनल अब देख सकते हैं